अब हम एक नए टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं, that is हम National Income को दो अलग-अलग प्राइसेस पे कैलकुलेट करते हैं। अब आप बोलोगे सर अभी तो तीन मेथड सीखे थे National Income को कैलकुलेट करने के, ठीक है, ये एक एकदम अलग टॉपिक है, ध्यान से समझना। National Income का मतलब क्या होता है ये हम सबको पता है। फॉर्मूला क्या होता है, N N P at F C, ठीक है, और मतलब क्या होता है, it is the money value of all the final goods and services produced by the normal residents, ये हमें पता है, ठीक है। National Income को जब हम कैलकुलेट करते हैं तो दो अलग-अलग प्राइसेस पे कैलकुलेट होता है। First is National Income at current prices और दूसरा होता है National Income at constant prices. फर्क क्या होता है, नाम के बारे में बात करते हैं, करंट एंड कांस्टेंट। क्या मतलब होता है? करंट का मतलब जो अभी एग्जिस्ट करता है, करंटली जो चल रहा है, ठीक है। Who is the current prime minister of India? Narendra Modi. Current मतलब क्या हुआ, अभी। कांस्टेंट मतलब क्या होता है, जो फिक्स रहा है हमेशा से, ठीक है, जो फिक्स रहा है that is constant, और करंट मतलब अभी के अभी। तो National Income at current prices का मीनिंग क्या हुआ वो देखते हैं। It is the money value of final goods and services produced by the normal residents of a country in a year. ये तो National Income हो गया। क्या? The money value of the final goods and services produced by the normal residents of a country in a year. अब मेन चीज क्या है यहाँ पे वो देखो, मेजर्ड, यानी मेजर किसमें किया गया ये money value, at the prices of current year. मतलब इस साल की जो प्राइस थी ना उसके ऊपर हमने कैलकुलेट किया है क्या चीज, मनी वैल्यू किस चीज की, goods and services produced by the normal residents. वापस समझो एक बार, it is the money value, मतलब किस चीज की money value, of the final goods and services produced by the normal residents of a country measured at the prices of current year. मतलब National Income at current prices का मतलब क्या हुआ, एक साल के अंदर में या फिर इस साल में हमारे कंट्री के जितने भी नॉर्मल रेसिडेंट्स थे उन्होंने कितने मनी वैल्यू के यानी कितनी कीमत के गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस किए हैं, और ये कीमत को हमने कैलकुलेट किसके ऊपर किया है, करंट प्राइसेस के ऊपर। अभी कुछ खास समझ में नहीं आया होगा, जब हम ये पढ़ेंगे और जब मैं एक एग्जाम्पल समझाऊँगा ना तब ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। National Income at constant prices, same definition है, it is the money value of final goods and services produced by the normal residents of a country in a year measured at the prices of base year. यहां पे क्या था, यहां पे था करंट ईयर, ठीक है, यहां पे क्या है, यहां पे है बेस ईयर।
अब बेस ईयर कौन सा होता है इंडिया का? एज सच कोई कंट्री का कोई बेस ईयर नहीं होता है, वो डिपेंड करता है कि आप कौन से ईयर में जी रहे हो, उसके हिसाब से बेस ईयर आपका डिसाइड होता है। बट अभी के लिए हमको इन दोनों के अंदर फर्क देखना है। Current Prices का क्या मतलब हुआ? जब हमारे गुड्स एंड सर्विसेज, मतलब हमारे कंट्री के नॉर्मल रेसिडेंट्स ने जो गुड्स एंड सर्विसेज बनाई है उसकी कीमत हम मेजर कर रहे हैं आज की कीमतों के ऊपर, करंट ईयर के प्राइजेस के ऊपर। यहाँ पे हम किस चीज के ऊपर मेजर कर रहे हैं? बेस ईयर के प्राइजेस के ऊपर। अब आप बोलोगे सर कौन सा ज्यादा अच्छा है? आपको फिलहाल के लिए ये ज्यादा अच्छा लग रहा होगा। आप बोलोगे सर हाँ सही बात है, आज की कीमत के ऊपर ही हम बात करेंगे ना, आपकी बात भी सही है। लेकिन एक एग्जाम्पल देके मैं इसको गलत प्रूफ कर देता हूँ। सबसे पहले तो ये बताओ, कोई भी कंट्री का जीडीपी और National Income हम लोग क्यों कैलकुलेट करते हैं? ताकि हम ये देख सके कि हमने इस साल ग्रो किया है कि नहीं किया। कोविड के टाइम पे बहुत लोग ऐसे थे जिन्होंने बोला कि इंडिया का जीडीपी नीचे आ गया, वर्ल्ड का जीडीपी नीचे आया है, National Income नीचे आ गया। सही बात है। कैसे पता चला? हमने कैलकुलेट किया था इस साल का, लास्ट ईयर का भी हमने कैलकुलेट किया था, ठीक है, तो हमको पता चला ना कि हमारी जीडीपी या हमारा National Income नीचे आया है। तो National Income कैलकुलेट करते हैं तो हम उसको कंपेयर भी करते हैं कि लास्ट ईयर से हमारी इनकम बढ़ी है, सेम रही है या फिर कम हुई है, ठीक है। अब जब हम ये वाला फॉर्मूला यूज करते हैं ना, तो यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम्स है, मैं आपको बताता हूँ। Let's say कि इन द ईयर 2019, 2019 में हमारे कंट्री ने 100 केजीज ऑफ वीट प्रोड्यूस किया था, 100 केजीज ऑफ वीट प्रोड्यूस किया था, ठीक है। 2021 में भी हमारी कंट्री ने 100 केजीज ऑफ वीट प्रोड्यूस किया था, ठीक है, 100 केजीज ऑफ वीट, ठीक है, लो kgs kgs 100 kgs of wheat. मुझे एक बात बताओ, प्रोडक्शन बढ़ा है? 2019 में भी हमने 100 किलो बनाए थे, 2021 में भी हमने 100 ही किलो बनाए, प्रोडक्शन इंक्रीज हुआ? नहीं हुआ, बट रेट्स इंक्रीज हुई होगी, डेफिनेटली हुई होगी। अगर हम लोग बात करते हैं मनी की, तो let's say यहाँ पे मनी की वैल्यू थी, एक किलो की वैल्यू थी बारह रुपये, let's say twelve rupees था एक किलो वीट की वैल्यू, और यहाँ पे आके, यहाँ पे आते आते पंद्रह रुपये हो गई। इन्फ्लेशन तो लगता ही है, एवरी ईयर लगता है। तो देखो अगर मैं टोटल आउटपुट की बात करता हूं तो टोटल आउटपुट कितना हुआ, 100 किलोज इंटू ट्वेल्व रुपीज पर किलो, तो हमारा टोटल प्रोडक्शन कितना हुआ था, बारह सौ रुपए का। यहाँ पे कितना हुआ, पंद्रह सौ रुपए का, ठीक है। अब आप एक बात समझो, अगर हम National Income को कैलकुलेट करते हैं एट Current Prices, तो 2019 में हमारा आउटपुट कितना था, बारह सौ रुपए का। 2021 में हमारा आउटपुट कितना था, पंद्रह सौ रुपए का। तो आप क्या बोलोगे सर इनकम तो इंक्रीज हुई है, पहले बारह सौ की थी अब पंद्रह सौ की हो गई है, ठीक है, बहुत ज्यादा इंक्रीज हुई है। अगर आप इसको परसेंटेज में कैलकुलेट करते हो तो 25% से इंक्रीज हो गई आपकी, 25% से इंक्रीज हुई है। सुनने में बहुत अच्छा लगता है कि दो साल में हमारी कंट्री ने 25% का ग्रोथ लिया है, बट क्या वो एक्चुअली में हुआ है? नहीं हुआ है। क्यों नहीं हुआ? देखो आप यहाँ पे भी हंड्रेड किलोज ही बना रहे थे और आप यहाँ पे भी हंड्रेड किलोज ही बना रहे हो। क्या एक्चुअली में आपका प्रोडक्शन इंक्रीज हुआ है? नहीं हुआ है। ये महज इन्फ्लेशन के कारण आपको ऐसा लग रहा है कि आपकी कंट्री की इकोनॉमी ने ग्रो किया है, जबकि ऐसा नहीं है। 2019 में भी आप 100 किलोज बना रहे थे, 2021 में भी आप 100 किलोज ही बना रहे हो। आपकी कंट्री ने ग्रोथ नहीं लिया है, सिंपली बिकॉज की प्राइसेस इंक्रीज हो गई है। इसके कारण आपको ऐसा लग रहा है, आपको ऐसा हैलुसिनेशन हो रहा है कि हमारी कंट्री ने 25% का ग्रोथ ले लिया है, जबकि ऐसा नहीं है। अब वहीं पे अपन लोग बात करते हैं Constant Prices पे। सेम एग्जांपल लेते हैं। 2019 में हमारी कंट्रीज ने, हमारी कंट्री ने 100 केजीज बनाए थे, ठीक है, और 2021 में भी हमारी कंट्री ने 100 किलोज ही बनाए थे, ठीक है। अब लेट्स से कि हम लोग 2019 को बेस ईयर लेते हैं, इसको हमने ले लिया लेट्स से बेस ईयर, ठीक है, ये हमारा है बेस ईयर। प्राइजेस कितनी थी यहाँ पे? थी रुपीज ट्वेल्व, ठीक है, और लेट्स से कि 2021 में थी रुपीज फिफ्टीन, जो हमने सेम एग्जांपल लिया, हम same example as it is ले रहे हैं, ठीक है। अब ये फॉर्मूला के हिसाब से हम मनी वैल्यू, देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, it is the money value of the final goods and services produced by the normal residents of a country in a year measured at prices of base year, ठीक है। तो ये तो बेस ईयर है, इसका तो, इसका तो टोटल वही आएगा वन टू डबल जीरो, मतलब इस साल हमारी कंट्री का टोटल आउटपुट कितना था, बारह सौ रुपए का आउटपुट था। अब यहाँ पे 2021 में आपका आउटपुट कितने का हुआ, according to the current prices, according to the current prices आप क्या करोगे, इसी साल के प्राइस पे आप मेजर करोगे। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, करंट ईयर के प्राइस पे आपको मेजर करना है, तो इसके हिसाब से आपका आया था पंद्रह सौ रुपए। But according to this formula आपको किस प्राइस पे, किस प्राइस पे मेजर करना है, बेस ईयर की प्राइस पे, ठीक है। बेस ईयर की प्राइस कितनी थी, देखो ट्वेल्व रुपीज थी। मैंने क्या बताया 2019 इज द बेस ईयर, तो यहाँ पे हम इंटू फिफ्टीन नहीं करेंगे, यहाँ पे हम करेंगे इंटू ट्वेल्व, तो यहाँ पे भी आपका आउटपुट बारह सौ ही आया। तो ये आपको एक क्लियर पिक्चर दे रहा है, ये आपको एक रियल पिक्चर दे रहा है कि आपका जो जीडीपी है, आपका जो National Income है वो इंक्रीज नहीं हुआ है। जो एक्चुअल आउटपुट था वो 2019 में भी 100 किलोस का ही था और 2021 में भी 100 किलोस का ही है। तो it is giving us a real picture. ये चीज हमें याद रखनी है कि जो Constant Price वाला जो आउटपुट होता है, Constant Price वाला जो National Income होता है, वो हमें एक रियल पिक्चर देता है, रियल पिक्चर, ठीक है। तो इसको हम लोग एक दूसरे नाम से भी जानते हैं, that is real national income. इसको हम लोग एक दूसरे नाम से जानते हैं, that is real national income. जबकि हम करंट प्राइसेस की अगर बात करते हैं तो इसको हम एक दूसरे नाम से जानते हैं जिसका नाम है nominal national income.
आई होप आप लोग को समझ में आया होगा, ठीक है। एक और बार बात करते हैं, National Income को हम दो प्राइजेस पे मेजर करते हैं। फर्स्ट इज करंट ईयर की prices, second is constant price. Constant मतलब मैंने आपको क्या बताया, जो प्राइस सेम रही है, दो साल पहले भी उतनी थी, आज भी उतनी है, दो साल के बाद में भी उतनी ही रहेगी। तो आपको क्या समझ में आएगा, आपको समझ में आएगी एक्चुअल ग्रोथ। यहां पे हमने क्या देखा था कि यहां पे मनी वैल्यू मेजर होती है करंट ईयर के प्राइसेस पे। तो प्रॉब्लम क्या हुई इसके कारण, प्रोडक्शन चेंज नहीं हुआ, जस्ट बिकॉज प्राइस चेंज हो गई तो आपको ऐसा लगा हमारी कंट्री ने ग्रो किया है। नहीं, ये इन्फ्लेशन है, ये ग्रोथ नहीं है, दिस इज प्योर इन्फ्लेशन। जबकि अगर हम Constant Prices की बात करते हैं तो यहां पे हम गुड्स एंड सर्विसेज की जो कीमत होती है, जो वैल्यू होती है, वो डिसाइड करते हैं on the basis of base year prices. Base year की प्राइसेस पे कैलकुलेट होता है। तो यहाँ पे देखो सेम एग्जांपल हमने लिया था, 2019 में 100 किलोस प्रोड्यूस किया था, 2021 में भी हमने 100 किलोस ही प्रोड्यूस किया है, बट यहाँ पे हमने प्राइस चेंज नहीं किया, हमने ये 15 रुपीस को काउंट नहीं किया। क्यों नहीं किया? क्योंकि यहाँ पे हमें बेस ईयर पे कैलकुलेट करना है। तो यहाँ पे हमने जब बेस ईयर पे, यानी हमने प्राइस को कांस्टेंट रखा, देखो नाम में है ना कांस्टेंट, जब हमने प्राइसेस को कांस्टेंट रखा तो हमें समझ में आया कि हमारी इकोनॉमी ने एक्चुअली में ग्रो नहीं किया है। समझ में आया what is the difference between current prices and constant prices. दूसरा नाम हमने क्या देखा, करंट प्राइसेस जो होती है वो हमें एक रियल पिक्चर देती है। रियली में हमारी इकोनॉमी ने ग्रो किया है क्या, रियल पिक्चर, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, real National Income. और करंट प्राइसेस में हमें कोई रियल पिक्चर नहीं मिलती है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, nominal national income. अब चलते हैं Next Video पे, जहां पे मैं आपको ये बताऊंगा कि अगर हमारे पास में nominal national income है तो उसको हमें real National Income में कन्वर्ट कैसे करना है, ठीक है।